जहें दोस्तों स्वागत हैं आप सभी का आज के इस वीडियो में आज हम जानेंगे प्रेजन पर्फेक्ट टेंज के इंट्रोगेटिव सेंटेंज को एक्टिव से पैसे में कैसे बदलते हैं तो बिना आपका समय खराब की हुए आए समझते हैं इसको देखकर आप तुरंत ही समझ जाएंगे कि हमारा है प्रेजन फर्फेक्ट टेंज में आता है और फर्फेक्ट की तीनों फिलाल टेंज में आती है थर्फार्म तो उसके लावा यह कोश्चन मार्क लगा है इसको देखकर आप तुरंत ही समझ जाएंगे हमारा यह और कैसा है Yes, No टाइब है क्योंकि जिनके सुरू में हमारे Yes, No टाइब या तो हामें देते हैं या नामें देते हैं इसका कैसे बनाएंगे कुछ नहीं करना है भही जो अभी मैंने बीचे बताया पिछली वीडियो में वही करना है सिर्फ आपको यहां पर आपजेक्ट मेह चा ही की जगए पर और ही को पहुंचा देना है आपको माई पेन की जगए पर बस कोई और नई चीज नहीं है तो यहां पर ही के हिसाब से हैज लगी थी क्योंकि ही सिंग्यूलर है और माई पेन जब ही की जगए पर आएगा तो माई पेन भी तो सिल्डवरी संग्यूलर ही है तो उसके हिसाफ से भी हमें हच भी हैज यहाँ पर रखना है। उसके बाद बर्व की third form used उसके बाद by लगा देंगे और by लगा कर जो subject ही है वो हम कहां पहुचा देंगे object में पहुचा देंगे तो he का object him होता है I hope आपको समझ में आ गया होगा हमारा sentence बन गया has my pain been used by him कितना easy है बहुत ही आसान है बस इस सूत्र को follow करते चले आई यह बाकि अपने आप बन जाएगा पहले जो यहां पर आप object subject बनाएंगे उसके साब से है जह मैं इसको एक लगा देना है फिर उब्जेक्ट को आपने subject बना दिया फिर बचा हुए HP कह सबीन फिर वर्व की third form फिर बाय लगा कर जो subject था उसका आपने object बना दिया कुछ नहीं है बस इन दो सब्दों का आदान प्रदान होता है बाकि जो sentence का order जो active में होता है वही order पैसे में होता है यानि करता क्रिया करम का order change रही होता है इस बात को आप ध्यान रखिए इसके WH type को समझते है Where have you found these books सबसे पहले पहचानेंगे देखिए यहाँ पर WH यानि question word भी लगा है have लगा है वर्व की third form और question mark इतना बहुत है पहचानने के लिए इतने में ही आप पहचाननेंगी हमारा ये इसका इंट्रूगेटिव सेंटेंस है और कैसा सेंटेंस है एक्टिव है व्स टाइब है इसका पैसिव कैसे बनाएंगे जो question word जहाँ पर है वो वही पर रहेगा HV जहाँ पर है वो वही पर रहेगी पहले यहाँ पर जो subject U है उसके हिसाब से HV लगी थी अब found found मतलब मिल गई है क्या मिल गई है these books ये किताबे तो पहले U के हिसाब से हैब लगा था अब ये these books उठकर ये these और ये books ये उठकर कहा जाएगा इस U की जगे पर आ जाएगा समझ गए आप ये these books उठकर आ जाएगा U की जगे पर तो U के हिसाब से HV हैब था और these books भी तो हमारा बहुचन है तो उसके हिसाब से हमारा है भी रहेगा उसके बाद object का subject object हमारा है these books उसके बाद HV का बचा हुआ है इसा बीन दो वर्ड की अगर है तो जो main word है वो subject के इस तरफ और बचा हुआ है HV का हिस्सा इस तरफ और not आजाता है उसको यहां पर लगाना है ठीक है उसके बाद work की third form तो work की third form तो इस टेंस में कोई confusion नहीं है वो third form हा लिखी ही है found उसके बाद by लगा देना है और उसके बाद जो subject U है उसको ले जाना है आपको इस दीज बुक्स की जगह पर तो U का जो object होता है वो यू ही रहता है और last question mark कितना यह जी हलूआ है विलकुल बस थोड़ा सा आपको ध्यान दखना है कि object को subject बना देना है और जब object को subject बनाएंगे तो उसी किसाब से HB हम यहाँ पर ले आएंगे अगर प्लूर है तो है और singular है तो हैज बचा हुआ है हिस्सा जो है हजब का subject के उस बाद बीन और वर्प की थर्ट फार्म बाई लगा कर subject का object बना देना है question बढ़ अपने जगह पर ही रहेगा यानि कोई order नहीं चेंज हुआ question बढ़ अपने जगह पर है HB अपने जगह पर है पहले subject यह था आप दीजबूस हो गया बस बीन बढ़ गया है बर्प की थर्ट फार्म अपने जगह पर है पहले subject दीजबूस था आप बाई लगकर यह हो गया है कोई नई बात नहीं है I hope आपको समझ में आ गया होगा और सबसे ज़रूई बात जो आपको हर बार याद दिलाने पड़ती है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें इससे हमें बल मिलता है ताकत मिलती है और आप लोग ऐसे ही अगर हमारे चैनल के साथ जुड़े रहेंगे तो हम आपके लिए इसी नई सेनी वीडियो लाते रहेंगे I hope आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी तो इसी उम्मीद के साथ जुड़े रहे हमारे साथ मेहनस से दिल लगाकर पढ़ाई कीजिए एक अच्छा नागिनिक बनिये हर बार मैं यही कहता हूँ और अपने माबाप और देश का नाम रोशन कीजिए मिलते हैं गली वीडियो में तब तक लिए बाई बाई चैनल